Hi everyone, this is Haris again. काफी दिन हो गाए, वीडियो नहीं बनाई तो मैंने सोचा कि आज थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं. काफी अर्से से I was thinking about कि जब हमारे स्टुइंट्स मार्केटिंग पढ़ते हैं और मार्केटिंग में जो लोग इन्वार्व रहते हैं तो वो उसको कितना ज्यादा एक्जिक्यूट करते हैं. और मैंने बहुत ज्यादा नोटेस किया है कि एक्जिक्यूशन लेवल पर जो हम कही ना कही मार खा रहे होते हैं. और प्रॉबेल यही वज़ा है कि जो हमारी जो लोकल ब्रैंड वो इतनी पॉपलिशन होने के बावजूद वो प्रॉगल करती हैं। in terms of sales, in terms of brand building, in terms of building their brand equity, in terms of building their customers as well. अगर आप नोटिस करें तो उसकी जो सबसे बड़ी वजा यह होती है कि जो कुछ हम books में पढ़ते हैं, हम उसको properly जो है strategize कर नहीं पाते हैं, उसको implement नहीं कर पाते हैं और हमें लगता है कि वो शयाद जो books हैं क्योंकि American books हैं या British books हैं तो उनके जो scenarios जो उसमें बताये होते हैं वो पाकिसान में implement होते नहीं यह नहीं हो सकते हैं, जबकि यह बात बलकुल गलत है, अगर हम उसको notice करें और उन books में से अगर हम चीजें निकालने की कोशिश करें तो we will realize कि उनमें से बहुत सी ऐसी चीजें और प्रॉबबली 90% ऐसी चीजें होती जो कि पाकिसान में implement हो सकती हैं, लेकिन problem यह है कि आपको obviously पाकिसान की market के लिहां से उसको थोड़ा सा tweak करना पड़ेगा, जो कि tweaking वाला जो process होता है वो अक्सर missing होता है, because हमारा जो focus सारा रहता है कि बस आज भेज़तो, कल की कल देखेंगे, अब यह एक बहुत बड़ी problem है, अब मैं आपको एक example देता हूँ, for example marketing के general marketing पड़ी है या business पड़ा है, उनको बता है कि marketing के 4 P's होते है, ठीक है, product होता है, price होता ह and promotion होता है, ठीक है, हमारा सारा focus promotion पर चला जाता है, हम product का ख्याल ही नहीं रखते है, ठीक है, अचा product जब आप बनाने जाते हैं, तो उसके लिए एक बहुत ज़्यदा important चीज जो होती होती है research, आपकी research अच्छी होना बहुत ज़रा जरूरी है, let me give you example, for example, एक बंदा, जिस तरह बनाएगा, उसके पास सारे वसाइल भी हैं और उसके पास पैसा भी काफी ज़्यादा है, building वो अच्छी से अच्छी बना सकता है, लेकिन let's see, उसने यह सोचा कि मेरी profitability सबसे ज़्यादा कहां से आएगी, तो उसको थोड़ी सी पहले research करनी पड़ेगी, let's say, कि किस area मे किस किसम के लोग रहते हैं, सभी उनकी क्या requirements हैं और क्या उनकी उतनी buying power है जिस किसम की मैं चीज़ बनाने जा रहा हूं, let's say, कि आप महंगी चीज़ बना सकते हैं, लेकिन खरीदने वाले उतने उस particular area में नहीं है, तो probably आपकी चीज़ फेल हो जाएगी, या उस तरह आपक आने जाएंगे तो शायद लोग आपके पास नहीं आएं, तो it's very important कि उस चीज़ को समना जो मैं कहा हूं, बार-बार research कि customer की क्या requirement है, उसके base पर आप product बनाते हैं, उसी के base पर, once you know about your customers, उसी के base पर आप pricing करते हैं, कि यार ये price सही रहेगी और इस price के लिहाज से मेरा flat जो जगा पर आप बना रहे हैं, जगा is very important कि आप जिस जगा पर भी जा रहे हैं, क्या आपके customer exist करते हैं वहाँ पर, सही है, क्या उनके पास इतना पैसा है कि आपकी product ले सकें, सही है, क्या अगर उनका certain life style है, जिसके उनका वो life style चाहते हैं, for example, कुछ ऐसे लोग होते हैं, जो commercial और non-commercial का difference जो होता है, यह मैं सिर्फ construction company की example दे रहा हूँ, इसी तरह वो जगा होना जरूरी है, इसी तरह पिर जब आप promotion करेंगे तो आपको यह देखना होगा, कि आपके जो customers है, for example, digital पर ज्यादा रहते हैं, TV ज्यादा देखते हैं, radio ज्यादा सुनते हैं, ठीक है, billboard ज्यादा देखते हैं, traveling पे usually रहते हैं, मतलब उनकी यह सारी insights पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, हमारे साथ problem यह होती है, पाकिस्तान में especially मैंने यह notice किया है, कि हम product बना लेते हैं जल्दी से, और बस फिर हम sales team को force करते हैं कि बेचो, बेचो, क्योंकि हमारी marketing की insights उस तरह नहीं होती हैं, कि जो के help out कर सके इस पूरे process को, plus sales team को, कि उनोंने अगर कोई product बेचना है, तो किस तरह बेचना है, उससे होता यह है, कि overlapping हो जाती, cannibalization हो जाती, cannibalization basically बोलते हैं, कि जब एक product आपने बनाई, और उसी company ने उसी जैसी product दुबारा बना ली तो, और जो sales product A की होनी चाही थी, वो product B ले जाती है, जो product B की होनी चाही थी, वो product A ले जाती है, और फिर उसमें जो और दूसरे मसले मसाल होते हैं, वो तो अपनी जगा है, तो इसलिए, अगर आप start में ही this cheese को नहीं समझेंगे, कि आपकी target market क्या है, उनकी requirements क्या है, और आप किस problem का solution दे रहे हैं, तो आप कोई भी product launch करेंगे, मैंने तो construction की example दी, लेकिन आप कोई भी product launch करेंगे, तो आपको ये problem आ सकती है, तो it is very important कि जब भी आप कोई भी product बना रहे हों, थोड़ा सा उसका background working जरूरी है, secondary research तो बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, लेकिन अगर primary भ होती है अगर पाकिस्तान में आप बात करें सही है, A.C. Nielsen एक बहुत अच्छी research agency है, उनकी reports होती है, तो वो reports जो होती है, वो इसलिए होती है और इसलिए buy की जाती है, कि ताके उससे आपको ये पता चल सके कि आपकी जो market की requirement है, वो कैसी है, अब पाकिस्तान की अगर example है पाकिस्तान में क्यों के जी 20 करूर, 22 करूर का मुलक है, तो किसी ना किसी तरह product बिगी जाएगी, लेकिन इधर भी इतनी products जो है, बहुत सी products ऐसी है, जो के एक certain category को target कर रही होती है, क्योंकि उनके पास buying power है, सही, what if के अगर आप products को target करें, masses को, सही, for example, अगर पाकिस्तान में malnutrition का एक बहुत बड़ा मसला है, जिसको government बहुत ज्यादा highlight करती है, तो what if अगर कोई product, जो है malnutrition के लिए बने, या especially जो masses है, जो जिन बच्चों को पूरी खोराक नहीं मिलती है, उनके लिए बने, तो मतलब ये, मैं सिर्व example दे रहा हूं कि इस तरह research always helps to come up with better products, और ingredients या उसमें qualities आप ऐसी डाल सकते हैं, जो के larger audience को आप attract कर सकते हैं, rather than के आप छोटे से chunk को attract करें, और फिर imagine करें के एक ही छोटी सी market है, जिसमें 100 products गोजगी, तो competition obviously ज्यादा होगा, सही competition ज्यादा हो तो आपके profit margins कमोंगे, जो profit margins कमोंगे तो फिर आप उसी तरह struggle करेंगे, जिस सरह usually business में करते हैं, that's why I say कि whenever you talk about marketing, there are lot more which comes under marketing, जो के हम लोग उसको execute बिलकुल भी नहीं करते हैं, और हम लोग, मतलब हमारी जो thinking, जो है thinking हमारी as such नहीं होती, and एक बहुत ज्यादा important चीज ये भी होती है कि थोड़ा सा loss बरदाश्ट करने का, आप जो है loss बरदाश्ट करने की सलाहियत रखें, सही है, क्योंकि loss अगर आपको आज होता है, तो कल आपको फाइदा दे सकता है, सही customers जो होते हैं, don't lose your customers, सही है, you can lose a product, but if you lose a customer, तो वो customer दोबारा आपके पास वापस नहीं आएगा, चाहे आप दूसरी कोई भी नई product आप कर लें, for short term के लिए तो से बहुत ज्यादा काम करते है, customer equity पे, सही है, क्योंकि उनका ये मानना है कि अगर customer, for example, एक customer 30 साल का है, और वो 60 साल तक जिन्दा रहता है, और अगर आज वो उसको customer बना लेता है, वो 30 साल तक उनकी products इस्तवाल करेगा, that's how they forecast कि उनके जो revenues होंगे, वो किस तरह होंगे, हम हमारे, unfortunately, हम लोग बहुत स्यादा अगर sales planning करने जरे एक साल की कर लेते हैं, या तीन साल की कर लेते हैं, कि तीन साल में हमने यहाँ पर जाना है, या पास साल में यहाँ पर जाना है, इसलिए, it's very important कि हम जब customer के बारे में पढ़ते हैं, तो customer understanding बहुत ज्यादा जरूरी होता बेर्स्ति को, हमने लेते होगाँ खर्याद जरूरी है, यहाँ जरूरी होता है, या प्याद्ट जरूरी होता है जरूरी है, यहाँ आदूरी है।